हेलो भाईयो कैसे हम सब वोकरता हम सब बड़ी आउंगे भाईयो तो आज की वीडियो बहुत ही ज़रूरी होने वाली है क्योंकि बहुत जादा डिमांड के बाद और कई सारे लोग कमेंट करते हैं कि इस वीडियो के लिए तो काफी पॉपिलर डिमांड के बाद ये वीडिय इसका टॉपिक आज पूरा कवर होगा वैसे कई सारे लोगों को पता है जो मेरे साथ खेलते हैं कि ग्लिच कैसे करनता है या क्या सेफटी मेजरेस के लेकिन कई लोगों को नहीं पता तो PC प्लेयर, PS4 और Xbox प्लेयर सभी जो GTA Online खेलते हैं और जो ग्लिचिस करते हैं और नही भी करते हैं वो भी इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि वो भी पहले ही डरते हैं इसलिए वो इसको करते भी नहीं तो आज ही बात करेंगे हैं कितनी सेफ है ग्लिचों को करना और कितना नहीं क्योंकि पहले जब मैं न्यू न्यू था ग्लिचिस में तो मैं भी खुद करता नही मिशन किया है 20-20-30,000 डॉलर के लिए बहुत ज़्यादा मिशन किया है लेगे न बैसा है नहीं अब हम मिलियन एर हैं तो मैं सारा कुछ रखूँगा सारे पॉइंट्स क्लियर करूँगा एक एक बंदे के तो और रिसेंटली रॉकस्टार ने भी कहा है ये कि हम बैन कर रहे है तो मेन करने वाली ये सब कुछ करता धरता रॉकस्टार ये रॉक्षर नौर्थ स्पेसिफिकली टो रॉक्षर से समझ जाना जब भी मैं पूरे वीडियो में रॉक्षर बोलुता हूं यानि जीठे का मालिक तो रॉक्षर ने क्या कि हम बैन कर देंगे कई सारे प्लेइट क पर खेलता हूं तो मेरे पास PC है भी नहीं लेकिन फिर भी डिमांड पर मुझे डालने पड़ती है PC के लिए ग्लीचिस तो PC के लिए अभी रिसेंट मैंने ग्लीच डाली थी होर्स रेसिंग वाली कसीनो वाली इंसाइट रैक में जो होती है तो वो ही बैस्ट ग्लीच है कसीनो के लिए क्योंकि उसमें पकड़े जाने का डर भी नहीं है और ना ही कोई बैन का डर है कुछ भी नहीं है तो PC प्लेयर्स मागते रहते हैं और भी ग्लीच उसके लावा लेकिन सबसे सेफ ग्लीच उनके लिए वो ही है और वो करो और पैसे कमाओ मिलियंस बनाओ मैंने उससे खुद मिलियंस बनाए है और मेरे जो मेरे साथ खेलते हैं उन्होंने भी तो उस ग्लीच को कर सकते हो PC प्लेयर्स कोई उसमें दिक्कत नहीं होता उसमें और अगर कुछ हो भी सकता है तो जाज से इतने है इतने है शोओ आफ नहीं करोगे तो ठीक रहेगा शोओ आफ करोगे तो फ़स जाओगे क्योंकि रॉक्स्टार ग्लिच करने से आपको रोग नी सकता ग्लिच पैच जरूर कर सकता हो लेकिन अगर जब तक वो ग्लिच चल रहे उसका फायदा उठा रहे हो तो पैसे करके मत रखोस में क्योंकि अगर आप कोई चीज उससे खरीद दो कार प्रोपर्टी अपार्टमेंट विजनस कुछ भी खरीद दोगे उन पैसों से तो रॉक्स्टार से वापिस नहीं ले सकता जो गाड़ी आपकी हो गई हो गई जो प्रोपर्टी ले ली सो ले ली वो और छिने भर उस्ता तो अकाउंट सारे उनके बस में होते हैं वो मनी वाइप कर देते हैं और कई लोगों को पिछले हफ्ते जहीं दिक़त आ रही है कई सारय लोगों की वैप हो रहा इसी वजह है इसलिए जब भी पैसे एकठे हो glitch करके तो सबसे पहले जो जरूरत की चीज़ा बोलो जो जरूरत की चीज़ें इसमें वो भी मैं एक separate video बनाऊंगा अभी कि क्या क्या चाहिए सबसे पहले पैसे अते जो चीज़ लेनी चाहिए हो जो आगके पैसे लेने में मदद करेगी क्योंकि मुझे बहुत सारा experience है इस गेम का तो इसलिए तो PC players की मैंने कर दिया सारी दूविदा खतम यहां पर क्या करना है क्या नहीं करना हो और सवाली glitch करो अभी patch नहीं है करते रोस को millions बनाओ और जोड़ के मत रखो पैसे में जितने ज्यादा खर्च हो सके करो और यह PC players के लेनी है यह PS4 और Xbox players के लिए गया कि पैसे जोड़ना एक अच्छा option है नहीं glitches करने के बाद तो जितने भी glitches करोगे तो साथ के साथ कोई ना कोई चीज खरीद लिया करो क्योंकि पैसे जोड़ने के लिए तो glitch करते हूँ PC के मैंने डालता तो PS4 वाले बंदे सबसे safe glitches उनके लिए पैसे बनाने के लिए यह है जो horse glitch चल रहे है वो तो कर नहीं सकते करेंगे भी नहीं क्योंकि उनको बोरिंग लगती है महनत जाद है उसमें उनको आदत पढ़े गया पसाने लिए इसकी तो सबसे best way उनके प कोपी बना के 20-30 सेल करते हैं अच्छे का से पैसे मिल जाते हैं लेकिन जो इस गेम में महंगी से महंगी गाड़ीया है जैसे की विजलेंटे या फिर डिलक्स हो या कुछ भी तो वो इतने प्राइस में नहीं बिखती है अगर डिलक्स कोपी करोगे तो दो लाग की लेंटे कोपी करूंगा मैं तो विजलेंटे बेच दूँगा यह कर दूँगा ज्यादा पैसे आएंगे तो उससे कोई फायदा नहीं है क्योंकि डुप्लिकेट होने के बाद सिर्फ और सिर्फ गाड़ी पे जितनी मॉडिफिकेशन होती है मॉडिफिकेशन के ही पैसे मिल सिर्फ दोगे तो इसलिए तो गेम है लेकिन गाड़ी बेचने के लिए तो यह यह तो आपको नाइट शार्क नहीं पसंदा के आपने वह वापिस बेच दी तो इतना तो चलता है के रख स्टार कहेगा चलो एक गाड़ी बेच दी ठीक है चलो आपको ऐसा भी लगा के एस्टेट भी है तो फिर आपने सुचा के यार मुझे यह नहीं चाहिए आपने एक और गाड़ी बेच दी तो रॉक्स्टार गएगा चलो दो बेच ठीक है लेकिन ऐसा तो नहीं के दिन में 10-10 गाड़ी डुपलिकेट करें और 10 की 10 बेच रहे हो तो रॉक्स्टार तो शक कर है तो बैन करना तो सौ में से 90 परसेंट चांस तो है कि बैन नहीं करता रॉक्स्टार मनी वाइप कर देता है या फिर एक महिनने के लिए आपको नहीं चलाने देगा काउंट जा से आधा हस से आधा यह कर सकता है जो मैक्सिमम खतरा यही है इसमें लेकिन काड़ डुपलिक कर ली तो दस के दस बेच दूँगा और मैं तो डिलक्सों भी खरीद लूँगा उपर एसर भी बंकर भी सारा कुछ ऐसे नहीं होता जितनी जल्दी करोगे उतना जल्दी फस होगे तो साफ सी दिसी बात है एक दिन में सेफ लिमिट रखने के लिए कि डेली लिमिट रीच अगर एक बाद डेली लिमिट रीच हो गई मैसी जा गया कि गाड़ी साल करने जाओगे तो लिखाएगा कि यू है रिच देली लिमिट तो डेली लिमिट ठाना बड़ा मुश्किल है कई कई महिने लग जाते हैं तीन चार पांच महिने वह लिमिट नहीं अटती तो जितनी ही खड़ता गलिच तो ही ठीक ता तो इस से बचने का यह की तरीका है कि दिन में पांच गाड़ी पांच गाड़ी बेच सकते हो एक दिन में से फ लिमिट के लिए है और वो भी ऐसे नहीं के पांच के पांच врक्नेके लोगी इनगाल की बाद करेंड करों नहीं है बिंक गांड़ी और कोई बीज खरीद नहीं है और नहीं है तो 10 का परोण हैं और सबसे ज़्यादा रिकमेंड करता हूं मैं जो कार डुप्लिकेशन में गाड़ी वो है फ्यूचर शॉक आई सी एरिना वार की फुली मॉडिफाइड कार उस सब स्यादा पैसे उसी गाड़ी के मिलते हैं बेचने पर उस स्यादा वैल्यू की कोई कार नहीं बिखती इस तो कोई फायदा निया धंकी चीज करोगे गेम में तो ठीक रहेगा तो वह गाड़ी डुप्लिकेट करके उसको फुल्ली मॉडिफाइड करके पहले उसको डुप्लिकेट करके वह बेस सकते हो एक्सबॉक्स PC और PS4 तीनों के लिए यह कार डुप्लिकेशन PC पर भी चलती ह तो इस तीनों कर सकते हो सबसे बैस तरीका है मनी ग्लिचिज में इससे अच्छी मनी ग्लिच कोई निया कार डुप्लिकेशन से क्यूंकि इसमें बैन होने का खत्रा भी नहीं होता तो मानलोग दीन गैरेज भी अगर डुप्लिकेट करके रख ली गाड़िया तो उनको रख अजब बैस पर 충분히 एससे करके सेफ तरीके से चल सकते हैं जैसे मेरे पास अभी सारे गाऱ जितने भी मेरे हैं सारे इसी से बढ़े बढ़े है डुप्लिकेट क Mov तो हर एक चीज इस गेम की मेरे पास है और 60 मिलियन उपर से कैश भी है मेरे पास तो 60 मिलियन ऐसे नहीं कि मैंने भी लालच किया लेकिन मुझे बेचना पड़ा क्यूंकि गाड़ियां बेचनी पड़ी क्योंकि हर अफते नहीं कार्स आती है उनका रिव्यू वगारा देना पड़ता है खरीदनी पड़ते है तो मेरे पास जगा नहीं थी गैरेज में इसलिए मुझे हर अफते गाड़ियां बेचनी पड़ती है इसलिए मैं बेचता हूँ नहीं तो तो ऐसे अपना मेरी तरह स्मार्ट प्ले करके बिना बैन किये और बिना किसी चीज के मनी वाइप मेरा आस तक नहीं हुआ बैन आस तक नहीं हुआ सब चीज़ों से बच सकते हो अराम से एक एक गाड़ी बेच के तो PC, PS4, Xbox अब के लिए क्लियर हो गया गिलिच इसका जैसा कि उन्होंने शार्क कार्ड भी रखे हैं इसमें अलग अलग वैल्यू के शार्क कार्ड है उनसे इन गेम आपको मनी मिलती है रियल मनी के बदले तो अगर गिलिचीज ही करते रोगे और ज़्यादा एक्सप्लोइट करके उनकी नजरों में आओगे तो वो तो बैन कर आप राता है तो सोचते हैं कि हमारे शार्क कार्ड भिकेंगे लोग उपरेइसर लेंगे यह लेंगे तो गिलिच करके लोगे तो, कहां से उनकी भिकेंगे तो वो भी स्पैशल टीम एक बनाके उनने इसलिए रहर रक्या कि जो भी सश्पिशियश उनको लगता है प्लेयर क करी रहे हैं वीडियो देख देखके लालच बहुत ज़्यादा कर रहे हैं मेरे साथ खेलने वाले यह बंदे ज़्यादा लालच कर रहे हैं तो यह सब ना करो तो बच जाओगे बैंसे क्योंकि इस अफते रॉक्स्टार ने खुद मुझ से अपने ऑफिशल ही कह दिया है तो यह सब स्टैप फॉलो करो और जिसको भी डाउट रहे गया कुछ इसके बारे में वो कमेंट में पूस सकता है मेरे से मैं बता दूंगा पर्सनली और जो पीस फोर पे प्लेयर्स हैं मेरे साथ भी खेल सकते हैं अड़ कर लेना आईडी क्रेटर स्टैन के गेमिंग और कई सा लेफटी मैजर बता है यहां से फॉलो करना और भी कोई डाउट है तो वह बी क्लेर कर दूंगा कॉमेंट में तो मिलूंगा अगली वीडियो में तब तक ले सब को बाए कि अ अ अ अ अ अ